रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी डिलीशियस सी Matar mushroom की सब्ज़ी एक नए ट्रिक से बनाएँगे घर पे। बहुत ही आसानी से पूरा वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। और कहाँ से वीडियो देख रहे हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे लास्ट वीडियो का थैंक्स जाता है सुदेश जी हैं सिडनी से और रेखा जी लखनऊ से। आप भी प्लीज़ कमेंट कर कीजिएगा ताकि मैं आपको थैंक यू कह सकूँ। और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यह कढ़ाई में मैंने पानी लिया है, लगभग तीन गिलास जितना पानी, उसमें मटर डाल दिए मैंने, मशरूम डाल दिए, दो बड़े से टमाटर इसमें मैं डाल दे रही हूँ। मशरूम 250 ग्राम है और मटर भी लगभग 250 ग्राम मैंने लिया है। प्याज इसमें डाल दूँगी, लगभग तीन प्याज मैं यहाँ पे ले रही हूँ, दो थोड़े बड़े हैं और एक थोड़ा सा छोटा है। लहसुन और अदरक 10-12 कली लहसुन की ले लीजिए, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक मैंने शिमला मिर्च यहाँ पे लिया है। साथ ही 12 से 15 काजू के पीसेस ले लीजिए और दो हरी मिर्ची। इन सबको हमें एक साथ उबालना है। बहुत ही बढ़िया सी ट्रिक है, बहुत आसान है और बिल्कुल फ्लेवर आपको रेस्टोरेंट जैसा आएगा। मैं कहूँगी उससे भी डबल ही आएगा, कम बिल्कुल भी नहीं आने वाला है। तो आप थोड़ी देर इसको उबाल लीजिए। उसके बाद आपको दिखेगा टमाटर के छिलके निकल रहे हैं, मतलब आपका जो सब्जियाँ जो है बहुत अच्छे से बॉईल हो चुकी हैं। बस इसको आप निकाल लीजिए छन्नी में, सारी सब्जियों को बाहर कर लेंगे। और इसको बनाना कैसे, क्या ट्रिक है, प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो प्याज जो है, दो वाले जो बड़े प्याज है वो मैं मिक्सी के जार में काट के डाल दे रही हूँ प्याज, और प्याज में डाल दे रही हूँ। साथ ही जो दो टमाटर हमने उबाले थे इसके छिलके निकाल के हमें इसमें ऐड करना है। ये सब्ज़ी इतनी माइंड ब्लोइंग सी सब्ज़ी बनी है कि मैं आपको क्या बताऊँ यार, प्लीज़ आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बेहद पसंद आने वाली है। तो टमाटर मैंने इसमें डाल दी, जो कालापन रहता है टमाटर में वो ज़रूर निकाल दीजिएगा। काजू और अदरक और लहसुन वो भी मैंने इसमें डाल दी है। मटर और शिमला मिर्च और एक प्याज मैंने साइड में रख ली है और मशरूम को भी मैंने साइड में रख लिया है। इसकी पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। और साथ ही शिमला मिर्च प्याज को भी मैंने साइड में कर लिया और मटर को पहले मैं छील लेती हूँ। मटर उबालने के बाद इतना आसान हो जाता है उसको छीलना कि आप उल्टे हाथ से भी फटाफट छील पाओगे। ये देखिए कितने आसानी से मैं इसको छील ले रही हूँ। तो चलिए ग्रेवी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो कढ़ाई में मैंने तीन से चार बड़े चम्मच ऑयल ले लिया, उसमें जीरा एक चम्मच डाल दिया है, दो हरी इलायची है, एक बड़ी इलायची है, दो लौंग है और एक दालचीनी का टुकड़ा है छोटा सा, और साथ में ही मैंने तेज पत्ता एक डाला है और दो हरी मिर्चियाँ जो मैंने बॉईल की थी उसको भी काट के मैंने डाल दिया था और दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे कसूरी मेथी डाला है और साथ ही दो बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची। कश्मीरी लाल मिर्ची ज़रूर डालिएगा, इससे ही कलर बहुत अच्छा आता है ग्रेवी का। और ये जो हमने पेस्ट जो पीसी थी ना वो इसमें मैंने डाल दी, जिसमें टमाटर थे, प्याज थे और काजू और अदरक लहसुन थे। तो इस पेस्ट को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम और आप कलर देख पा रहे होंगे ग्रेवी का, बहुत ही सुंदर सा कलर आता है, जैसे कि होटल्स में आपको मिलती है ना सब्ज़ी, बस वैसे ही कलर आपको घर में भी मिलेगा। थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाल दिया मिक्सी के जार में डाल के, और ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया है। अभी कुछ मसाले इसमें और डालेंगे, फिर हमें ग्रेवी को भी पकाना है। थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे वन फोर टी स्पून जितनी, साथ ही एक बड़ा चम्मच भर के धनिया पाउडर का मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छे से इसको मिला लेंगे।
बहुत ज़्यादा और मसाले नहीं डालेंगे, इसी में बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक डाल दीजिए इस पर और बस नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम ग्रेवी को पकाएँगे ढक कर, क्योंकि इसके छींटे बहुत उड़ने लगते हैं तो फटाफट ढक लेते हैं धीमी आंच पे। चार से पाँच मिनट मैंने इसको पका लिया। उसके बाद आप देखोगे ऑयल अच्छे से इसका रिलीज़ हुआ है, बहुत अच्छे से ग्रेवी जो है पक चुकी है। तो बस जो हमारी वेजीज जो थी, मटर, शिमला मिर्च, प्याज, तो ये देखिए प्याज के मैंने इस तरह से पीसेस किए, शिमला मिर्च के भी पीसेस कर दिए हैं, मशरूम को भी मैंने चार हिस्सों में काट लिया, मटर भी छील दिए थे, ये सब मैंने इस पर डाल दिया है। अब इन वेजीज को अच्छे से ग्रेवी में भुनना है हमें दो मिनट के लिए। चलाते हुए आप दो मिनट भून लीजिए, इससे फ्लेवर जो है सब्ज़ी का और भी बढ़ता है। जितना भुनते हो ना वेजीज़ को ग्रेवी में और बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर रिलीज़ होता है। तो दो मिनट भुनने के बाद आप इसमें डाल दीजिएगा पानी, जिसमें हमने वेजीज़ को उबाला था ना, वो पानी आप फेंकिएगा नहीं, उसी पानी का इस्तेमाल कीजिएगा इसमें। तो बस वो पानी आपको डालना है, जितनी ग्रेवी आपको पतली गाढ़ी चाहिए उस हिसाब से आप उतना इसमें पानी डाल दीजिए। और बस फिर आपको और इसको थोड़ा धीमी आंच पे पकने देना है, क्योंकि हमने इनको बॉईल किया था, थोड़े कच्चे पक्की हैं सब्जियां ढककर, और मैंने थोड़ा पका लिया। और बस अब ये जो सब्ज़ी है हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। लास्ट में आप इसमें डाल दीजिएगा बारीक कटे हुए हरे धनिए ऊपर से, और ग्रेवी का रंग आप देख पा रहे होगे और ये स्वाद, इतनी बढ़िया सी स्मेल आती है जब आप बनाओगे ना, प्लीज़ इसको बनाइएगा ज़रूर। वीडियो देख के छोड़ मत दीजिएगा, बनाइएगा ज़रूर। घर में बच्चे बड़ों सबको ही पसंद आने वाली है ये सब्ज़ी, बहुत टेस्टी और प्रोटीन से भरपूर है। लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला आप स्प्रिंकल कर लीजिएगा वन फोर टी स्पून जितना या दो चुटकी भर के, और बस आपकी जो सब्ज़ी है मशरूम मटर बाहर से भी ज़्यादा टेस्टी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक के साथ साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कौन सी सिटी से वीडियो देख रहे हो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। पेज पे नए हो तो पेज को फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे यूट्यूब चैनल को भी प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए। और ये कैसी लगी रेसिपी ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।